It's my life.
Kim-soo Jae-gook से कहता है कि अगर ये सच हुआ तो मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। होंगनान Kim-soo के पास होती है और कहती है कि शायद मुझे अपनी फैमिली और लवर को छोड़ने की पनिशमेंट मिली है। Kim-soo कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मैं सच का पता लगा लूंगा। होंगनान कहती है कि बचा हुआ टाइम अपने फैमिली के साथ स्पेंड करो। घर पर Shin Kim-soo से कहती है कि जब तुम यहाँ से जाओगे तो बिना गुड बाय बोले मत जाना। वह हाँ कर देता है। योन Jae-gook के पास आती है और पूछती है कि क्या ये सच है कि तुमने Gi-tak को मारा? कह दो कि तुमने ये नहीं किया। Jae-gook कहता है कि मैंने ही उसे मारा है और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। योन रोने लगती है। होंगनान उसे कॉल करती है पर वह रिसीव नहीं करती। होंगनान Kim-soo के पास आती है। Kim-soo उसे बताता है कि Jae-gook ने पुलिस से मना कर दिया है कि उसने Gi-tak को नहीं मारा, इसीलिए तुम्हारी डेथ पर ही रिसर्च कर रहा हूँ। होंगनान कहती है कि मुझे भी जानना है। Kim-soo कहता है कि तुम्हारी कार से ब्लैक बॉक्स भी गायब है, ट्रक ड्राइवर भी मिसिंग है और जहां तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ वहां पर कोई कैमरा भी नहीं था, तो इसीलिए अब हमें अपना ब्रेन यूज करना है। अपने एक्सीडेंट का सीन याद करो कि क्या हुआ था। वह बताती है कि जब मैं रिपोर्टर्स को फॉलो कर रही थी तो मेरी कार फ्लिप हो गई थी और उसके बाद एक ट्रक ने हिट कर दिया था। Kim-soo पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ और भी याद है? वह बताती है कि जब मैं हेवन के स्टेशन पर थी तो मेरी पॉकेट में एक सिगरेट थी, पर मैंने तो बहुत पहले स्मोकिंग छोड़ दी थी। Gi-tak के मरने के बाद सुकचुल वहां आता है। रिपोर्टर्स उसे फोटोज दे देते हैं। वे फोटोज Jae-gook को सेंड करता है और कहता है कि क्या करना चाहिए। Jae-gook उन दोनों की पिक्चर्स देखकर गुस्से में कह देता है कि मार दो उसे। वह उसकी कॉल रिकॉर्ड भी कर लेता है। सुकचुल ही सिगरेट Gi-tak के हाथ में पकड़ाता है। Kim-soo कहता है कि उसने Jae-gook का यूज किया। होंगनान कहती है कि तुम्हें भी सुकचुल ने हिट किया था। Kim-soo पूछता है कि वह चाहता क्या है। वह बताती है कि उसे बस पैसे चाहिए और मुझे Gi-tak के सिस्टर बनकर ही रहना पड़ेगा जब तक सुकचुल मर नहीं जाता। दोनों अपना टाइम चेक करते हैं। Kim-soo के पास ज्यादा टाइम होता है, होंगनान के पास कम। Kim-soo पूछता है कि तुम्हारे पास टाइम कम क्यों है, क्या तुमने अपना टाइम मुझे दे दिया है? होंगनान कहती है कि उन्होंने कहा था कि तुम दो दिन में मर जाओगे और ये मैंने अपनी सिस्टर के लिए किया है। Kim-soo उसे हग कर लेता है और रोने लगता है। होंगनान स्माइल करती है। योन Gi-tak को याद करती रहती है और कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती थी। होंगनान रूम के बाहर ये सब सुन लेती है और अंदर आकर बताती है कि Jae-gook ने Gi-tak को नहीं मारा, तुम्हें गिल्टी फील करने की जरूरत नहीं है, मैं बस यही कहने आई थी। और जाते हुए कहती है कि मेरा यहाँ सारा काम हो चुका है, मैं जल्दी ही चली जाऊंगी। Jae-gook मीटिंग में आकर कहता है कि मुझे प्रेसिडेंट की पोस्ट से हटाने का आइडिया किसका है। Kim-soo आकर कहता है कि ये मेरा आइडिया था।
वह कहते हैं कि तुम्हें ऐसा करने का कोई राइट नहीं है। Kim-soo कहता है कि मैं इस कंपनी का मेजर शेयर होल्डर हूँ। मिस वांग ने Kim-soo की हेल्प की थी। Kim-soo मीटिंग में सबसे कहता है प्रेसिडेंट के स्कैंडल से कंपनी की इमेज खराब हुई है तो इन्हें फायर किया जाना चाहिए। Jae-gook अपने डैड से कहता है कि अब तो आप खुश होंगे ना। सभी शेयर होल्डर्स Kim-soo का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेते हैं। अपना प्रेसिडेंट है ली हे जून। Kim-soo उससे कहता है कि मुझे पता है तुमने Gi-tak को नहीं मारा, पर मैंने ये सब कंपनी के लिए किया है। Kim-soo होंगनान को कैफे लेकर आता है और कहता है कि Shin तुमसे मिलना चाहती थी। तभी Shin वहाँ आ जाती है। Shin Kim-soo से कहती है कि तुम्हारा रूम क्लीन करते हुए मुझे ये फोटो मिली है, इसमें ये मैं हूँ, तुम्हें ये फोटोज कहाँ से मिली? Kim-soo कहता है कि मैंने तुम्हारे भाई को ढूंढ लिया है, पर मैं और कुछ नहीं बता सकता। तुम्हारे भाई ने ही मना किया है और वह तुम्हारे सामने भी नहीं आएगा, पर वह तुमसे बहुत प्यार करता है। Shin कहती है कि क्या मेरा भाई Gi-tak है, पर उसकी सिस्टर तो तुम ही हो, क्या मैं कंफ्यूज हो रही हूँ? होंगनान कहती है कि मैं तुम्हारी आइडेंटिटी पर ही रह रही थी, Gi-tak तुम्हें बहुत मिस करता था तो उसने मेरा नाम होंगनान रख दिया था। Shin कहती है कि क्या यह मेरा नाम है? वह हाँ कर देती है और वहाँ से चली जाती है। सुकचुल उन सब की बातें सुन लेता है। हेजून को भी बचाने आइलैंड पर एक बोट आ जाती है। घर जाते हुए Kim-soo से बताता है कि जंग ने तुम्हारे भाई को ढूंढा है, वह तुम्हें Gi-tak के रेस्टोरेंट में भी मिलवाने गया था, पर तुमने हस्बैंड को खो दिया था, इसीलिए वह तुम्हें नहीं बता पाया। Shin पूछती है कि तुम कौन हो और मेरे बारे में इतना सब कैसे जानते हो? Kim-soo कहता है कि मैं दो दिन बाद चला जाऊंगा। Yi-yeon Jae-gook से कहती है कि हमें अपनी रिलेशनशिप यहीं एंड करनी चाहिए, मैं अपने बेटे को लेकर यहाँ से चली जाऊंगी। Kim-soo अपने ऑफिस को देखता रहता है। सैंगशिक उसके लिए कॉफी लेकर आता है और कहता है कि आप बहुत हैंडसम लग रहे हो। Kim-soo कहता है कि अगर मैं आगे से स्ट्रेंजली बिहेव करूं तो प्लीज माइंड मत करना, और उसे हग कर लेता है। होंगनान जेगिल और सोंगजे के साथ ड्रिंक करती रहती है और कहती है कि यूएस जाने के बाद तुम लोगों से नहीं मिल पाऊंगी। सोंगजे कहते हैं कि क्या तुम जा रही हो? वह कहती है कि मैं बस यहाँ विजिट करने आई थी। तुम दोनों रेस्टोरेंट का ध्यान रखना और तुम ठीक से खाना बनाना सीख लो। और सोंगजे से Yi-yeon का ध्यान रखने के लिए कहती है। सोंगजे कहता है कि थोड़ी देर और रुक जाओ, मैं सुकचुल को अरेस्ट करवा कर रहूंगा। वह कहती है कि Gi-tak नहीं चाहता कि तुम बदला लो। Yi-yeon की शूटिंग चलती रहती है। तभी उसे जेगिल का मैसेज आता है कि होंगनान यूएस जा रही है। उसका फोटोशूट चलता रहता है। होंगनान उसे दूर से देखती रहती है। Yi-yeon स्टाफ के साथ पिक्चर्स लेती है। होंगनान चली जाती है। पिक्चर्स में होंगनान भी होती है। सोंगजे सुकचुल का पीछा करता रहता है। सुकचुल उसके पास खुद ही आ जाता है। सोंगजे कहता है कि तुमने ही Gi-tak को मारा है ना? सुकचुल हाँ कर देता है और अपने बंदे से उसे मारने का ऑर्डर देता है। दोनों की फाइटिंग चलती रहती है। वह सोंगजे को नाइफ से हिट कर देता है। सुकचुल उसके पास आकर कहता है कि क्या मुझे Gi-tak के सिस्टर को भी आज ही मार देना चाहिए? एक बोट का अरेंजमेंट करो, कल हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। सोंगजे की कंडीशन ठीक नहीं होती। सुकचुल Shin से Gi-tak के घर का ओनर बनकर बात करता है और कहता है कि हमें ये प्लेस रेंट पर देना है, तो यहाँ आकर Gi-tak का सामान ले जाओ। Shin हाँ कर देती है। सुकचुल कहता है कि मजा आएगा। Shin होंगनान को कॉल करती है पर वह रिसीव नहीं करती। उसके बाद सोंगजे उसे कॉल करता है और कहता है कि सुकचुल तुम्हें ढूंढ रहा है। सोंगजे से ठीक से बोला भी नहीं जाता। Shin Gi-tak के घर आ जाती है। उसके बाद सुकचुल भी आ जाता है।
सुखचुल किमसू को फोन डायल करता है और Shin से जीता के बारे में बातें करता रहता है और किमसू से कहता है कि अगर तुम जीता के सिस्टर को देखना चाहते हो तो सीक्रेट अकाउंट नंबर लेकर मेरे पास आ जाओ। किमसू डर जाता है और रास्ते में होंगनान को कॉल करके कहता है कि Shin सुखचुल के पास है, उसे सीक्रेट अकाउंट नंबर चाहिए। होंगनान कहती है कि मैं आ रही हूँ। उसे रनिंग करते हुए दिखाते हैं। Shin जीता के पिक्चर्स देखती रहती है। होंगनान पहले सोंगजे के पास आती है और पूछती है कि क्या ये सब सुखचुल ने किया है, तुम्हारा कितनी देर से खून बह रहा है, मैंने तुम्हें ये सब करने से मना किया था। सोंगजे कहते हैं कि जल्दी यहाँ से चली जाओ और बेहोश हो जाता है। होंगनान किसी को हेल्प के लिए बुलाती है और रोती रहती है। Shin सामान लेकर जाती है तो सुखचुल उसे रोक लेता है और कहता है कि मुझे बात करनी है। Shin डर जाती है, तभी किमसू वहाँ आ जाता है। सुखचुल कहता है कि तुम खाली हाथ क्यों आए हो। किमसू उससे फाइट करता है और उससे पिटता रहता है और बार बार खड़ा होता रहता है। सुखचुल कहता है कि तुम कभी हार नहीं मानते, मेरे पास खेलने का टाइम नहीं है, अकाउंट नंबर कहाँ है। किमसू कहता है कि मेरे पास तो तुमसे भी कम टाइम है। सुखचुल उसे हिट करता रहता है और वह कहता है कि मुझे Shin को प्रोटेक्ट करना है। वह Shin के पास जाता है तो किमसू कहता है कि उसे कुछ नहीं पता। Yi-yeon घर पर फोटो देखती रहती है, उसे होंगनान भी दिख जाती है। वह तभी उससे मिलने चली जाती है। सुखचुल किमसू को हिट करता रहता है, Shin सुखचुल को हिट करती है तो वह उसे मारने जाता है। तभी होंगनान अकाउंट नंबर लेकर वहां आ जाती है। सुखचुल कहता है कि मुझे दे दो। होंगनान फोटो साइड में फेंक कर उसे हिट करती है। दोनों की फाइटिंग चलती रहती है। होंगनान पूछती है कि तुम और कितने लोगों को मारोगे। सुखचुल कहते हैं कि जीता हर बार मेरे रास्ते में आ जाता था। होंगनान लाइटर उठाती है और फोटो जलाकर नीचे फेंक देती है। सुखचुल उसे लेकर नीचे जंप कर देता है। किमसू होंगनान को पकड़ लेता है। सुखचुल कहता है कि मेरी भी हेल्प करो। होंगनान कहती है कि इसे यहीं खत्म करते हैं। किमसू मना करता है। वह कहती है कि माय ब्रदर इन लॉ, मेरी सिस्टर का ध्यान रखना। Shin उसे देखती है। किमसू कहते हैं कि जीता ऐसा मत करो। होंगनान बाय बोलकर अपना हाथ छुड़ा लेती है। दोनों नीचे गिर जाते हैं। किमसू रोता रहता है। नीचे सिर्फ सुखचुल होता है, होंगनान नहीं। Yi-yeon घर आकर होंगनान को ढूंढती है, उसे वहीं पर दिखाते हैं। वह कहती है कि मैं प्रॉपर गुड बाय बोलने आई हूँ। Yi-yeon उसे जाने से मना करती है। Yi-yeon और जीता को किस करते हुए दिखाते हैं। माया वहाँ आ जाती है। जीताक और होंगनान दोनों डिसअपियर हो जाते हैं। जीताक की एग्जिस्टेंस हर जगह से खत्म हो जाती है। Yi-yeon को भी कुछ याद नहीं होता। किमसू Shin को देखता रहता है। माया आकर कहती है कि जीताक सबकी मेमोरी से रिमूव हो चुका है। किमसू कहता है कि मैं उसे याद रखूंगा। Shin के पास वाली फोटो से भी जीताक डिसअपियर हो जाता है। नेक्स्ट डे किमसू हैना को गिफ्ट देता है और कहता है कि बड़ी होकर बॉयफ्रेंड बनाने से पहले मम्मी की परमिशन ले लेना। वह उसे एक टियारा पहनाता है और कहता है कि जब तुम्हारी शादी होगी तुम्हारे डैड बहुत खुश होंगे। हैना कहती है कि मैं तुमसे शादी करूंगी, चलो प्रैक्टिस करते हैं। दोनों प्रैक्टिस करते रहते हैं। किमसू अपने डैड से भी मिलने आता है। उसके बाद किमसू सारे स्टिकर लगा देता है पर एक छोड़ देता है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि होंगनान अकाउंट वाली पिक्चर रिप्लेस करके ओरिजिनल वाली किमसू को दे देती है।
लास्ट स्टिकर वह होंगनान के बैंक वाले कार्ड पर लगाता है और अपना बैग लेकर जाता है। Shin जाने से पहले उसे कुछ खाने के लिए कहती है। Shin वही डिश बनाती है जो Kim-soo खाता था और कहती है कि उसके जाने के बाद पहली बार बनाई है। खाते हुए Kim-soo कहता है कि आगे से ऐसा प्रिटेंड करना जैसे हम दोनों एक दूसरे को नहीं जानते। अगर मैं तुम्हें बैडली भी ट्रीट करूं तो रोना मत। Shin हाँ कर देती है। Kim-soo चला जाता है। माया रास्ते में ही खड़ी रहती है। Kim-soo कहता है कि Gi-tak स्टाइल में गया है। माया पूछती है कि क्या वापस आना ठीक रहा। Kim-soo हाँ कर देता है और पीछे देखता रहता है। माया कहती है कि क्या आप भी नहीं जाना चाहते। Kim-soo कहता है कि आई होप वो मुझे नोटिस करती। Shin देखती है कि हेजून ने भी टोमेटोज नहीं खाए, बिल्कुल Kim-soo की तरह। वह भागकर बाहर जाती है और Kim-soo को हग कर लेती है और उसे पहचान लेती है। Kim-soo रोने लगता है और उसका हाथ हटाकर बाय बोलकर चला जाता है। रियल Kim-soo को माया के साथ जाते हुए दिखाते हैं। Yi-yeon फिर से स्टार बन जाती है। उसका न्यू मैनेजर होता है सोंग जे। Yi-yeon पूछती है कि तुम इससे पहले क्या करते थे। वह कहते हैं कि मैं शेफ था। जेगिल कहता है कि इसकी जगह मुझे रख लो। Yi-yeon घर जाते हुए अपने बेटे से बात करती है। सोंग जे फोन में फोटो देखता है। उसकी मम्मी होती है माया। तभी उनकी साइड से होंगनान जॉगिंग करते हुए निकलती है। सोंगजे उसे नोटिस कर लेता है। रियल हेजून स्टोर आ जाता है। सब एम्प्लॉयज उसे हैंडसम बताते हैं और उनके लिए रेस्ट रूम बनवाने के लिए थैंक यू बोलते हैं। वह उन्हें इग्नोर करके चला जाता है। उसके बैग में सीवीड्स होती हैं जो वह आइलैंड पर खाता था। सैंक्चिंग एम्प्लॉय से कहता है कि प्रेसिडेंट के एक्सीडेंट के टाइम पर सर में चोट लगी थी, तो अगर स्ट्रेंज बिहेव करें तो भी हमें उनका साथ देना है। सब हाँ बोल देते हैं। हेजून के टेबल पर एक लेटर होता है जिसमें लिखा होता है, पिछले दो महीने मैंने तुम्हारी आइडेंटिटी यूज करके यहाँ काम किया है। स्टोर को बचाने के लिए तुम्हारे प्लान के अगेंस्ट काम किया। मैं सॉरी नहीं बोलूंगा क्योंकि गिफ्ट में तुम्हें कलीग्स दे रहा हूँ जो तुम्हारी रेस्पेक्ट करते हैं। आई होप तुम खुश रहोगे। अपने फादर और ब्रदर से रिवेंज मत लेना। तुम्हारा फ्रेंड जो तुम्हारे जैसा दिखता है। प्रेसिडेंट माया के थ्रू कहते हैं कि Jae-gook यहाँ क्यों आया है। वह कहता है कि मिस्टर ली को मेरी हेल्प की जरूरत पड़ सकती है, इसीलिए आया हूँ। हेजून उन्हें फादर और ब्रदर बुलाता है। तीनों शॉक हो जाते हैं। प्रेसिडेंट फिर से वॉलनट्स मूव करते हैं। मिस वोंग कहती है कि मुझे नहीं पता क्या कहना है। तीनों आपस में बैठकर बातें करो और चली जाती है। Jae-gook अपने बेटे से मिलने आता है और Yi-yeon से कहते हैं कि साथ में खाना खाते हैं, मेरे पास काम नहीं है तो अब टाइम ही टाइम है। Yi-yeon कहती है कि तुम इतने पॉजिटिव कब से हो गए हो, देखने से लगता है कि ये सुधर चुका है। जंग हैना के पास होता है। हैना कहती है कि तुम मुझे डांस करना सिखा देना। वह हाँ कर देता है। लिफ्ट मशीन को हेजून मिलता है। वह उसे इग्नोर करती है और चुपचाप खड़ी रहती है और स्माइल करती है। लिफ्ट से बाहर आने पर वह होंगनान जैसी लड़की से फिर से टकराता है। वह पूछती है कि क्या हम पहले मिल चुके हैं। वह कहता है कि मुझे नहीं पता, मैं अभी आया हूँ। वह कहती है कि तुम हंस क्यों रहे हो। हेजून उसे सॉरी बोलता है। दोनों अपने अपने रास्ते जाते हुए फिर से टर्न करके एक दूसरे को देखते हैं। एंड में दिखाते हैं कि जब Gi-tak अपनी सिस्टर की पिक्चर ले रहा था तो उन दोनों के साथ में पिक्चर Kim-soo के डैड लेते हैं और कार के अंदर Kim-soo बैठा रहता है। Now this is the ending of the show. Thanks for watching and being with Drama Sick. Have a happy day.